हेलो जी, जय माता दी। आप सभी को मेरी ओर से कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। स्वागत करती हूँ मैं कृष्णा आप सभी का अपने चैनल पर, जिसका नाम है Himachali vlogger krishna। और ये मेरा चैनल नहीं है फ्रेंड्स, ये आप सभी लोगों का चैनल है, क्योंकि आप सभी लोगों ने इसे इतने प्यार से सजा करके रखा है। उम्मीद करती हूँ आगे भी इसी तरह से आप लोग सजा करके रखोगे। और अभी शाम का टाइम मैं करने जा रही हूँ काउ मिल्किंग, तो गोबर मैंने उठा दिया और अब पिला लेते हैं इसे नंदी महाराज को दूध, और उसके बाद में फिर करते हैं मिल्किंग। और उसके बाद फिर आज ढेर सारा काम है, खेतों में भी जाना है, खाना भी बनाना है शाम का टाइम। और बच्चों की ड्रेस भी आज नहीं धोई है फ्रेंड्स। दिन में क्या करें, दिन में ना सुस्ती पड़ जाती है, दिन को रेस्ट करना ज़रूरी होता है। तो एक बजे के बाद तीन बजे तक मैं रेस्ट कर लेती हूँ। और अब तो गर्मियाँ हो रखी है ढेर सारी, तो कपड़े धोने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और सुखाने में नहीं भी ऐसे ही सूख जाते हैं जल्दी जल्दी। तो सोचा कि आज ना शाम को ही कपड़े भी धोऊंगी और ज़्यादा नहीं है, बस वंशु और चेतन के ही कपड़े धोऊंगी। घर में धोने हैं तो इन दोनों के ही धोऊंगी। पहले कर लेते हैं अपनी गाय की काउ मिल्किंग, और हाथ धो लेती हूँ पहले क्योंकि गोबर उठाया था ना, और इसके बाद में इसके थनों को धो लेते हैं। तो आजकल एक ही गाय है मिल्किंग करने के लिए, इसलिए थोड़ा बस लेट लेट ही काम होते हैं, क्योंकि रूटीन कुछ अजीब जैसा हो जाता है। जब रूटीन टूट जाता है ना तो अटपटा सा लगता है। और ये जो बछड़ा है ना, ये मेरे पैर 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 पे ये अपना पैर रखता है, और इसके पैर इतने तीखे तीखे हैं ना नीचे से कि अगर ये पैर ज़ोर से मार दे तो उंगली टूट जाए। और इसने ना मेरा पैर अपने पैर के नीचे दबाया तो इसने मेरा खून निकाल दिया था गुट्ठे से, पर बच गया, शुक्र है। ये बड़ा शरारती बछड़ा है। और पीछे कालो रानी है, अपनी जुगाली स्टार्ट कर रही है। तो कर लेते हैं मिल्किंग। और ये मेरे पास जो एक गाय है ना, बस आजकल इतना दूध दे देती है कि हमारा जो पूरा फैमिली का गुजारा है ना वो हो जाता है। नहीं तो फिर दूध खरीदना हो ना तो आप लोगों को पता ही है फ्रेंड्स, कई लोग मुझसे पूछते भी है कि दूध का रेट आपके यहाँ पे क्या है। हमसे तो बड़ी मुश्किल से चालीस पैंतालीस रुपए किलो लेते हैं कामधेनु वाले, पर जब इनसे ख़रीदना हो तो ये पचास रुपए किलो से ऊपर देते हैं। और फिर वो जो होता है ना उसमें पानी मिला करके देते हैं, कोई केमिकल मिला करके देते हैं। तो इससे बेटर है कि हम अपने घर में एक गाय रखें, कम से कम हमारी फैमिली का गुजारा आराम से होता है, आसानी से होता है। और हमें बाज़ार से, मार्केट से दूध खरीदने की भी ज़रूरत नहीं होती है।
और पहले यहाँ पर ना गर्मियाँ नहीं थी, पूरी मई जून ऐसे ही निकल गया, आधी जून भी निकल गई पर गर्मियाँ नहीं थी। फिर अभी छः सात दिन और के ना इतनी तेज़ गर्मी हो रही है आजकल, इतनी तेज़ गर्मी हो रही है कि दिन को तो बहुत होती है पर सुबह शाम ठंड लग जाती है। और थोड़ी बारिश हो जाती ना तो हमने जो खेतों में मक्की बीजी है वो निकल भी जाती, क्योंकि कोई सड़ रही है, कोई निकल रही है, कोई नहीं निकल रही है, क्योंकि जो नमी थी ना खेत में वो भी ऐसी थी, आधी अधूरी सी, तो जिसके कारण ये सब हो रहा है। और मैं और वंश ना उसमें हल तो लगा रहे हैं धीरे धीरे करके, पर हम इतना नहीं कर पाएंगे जितना कि बैल करते हैं। और भैया जी हैं एक हमारे, तो कमेंट कर रहे थे, मुझे पूछ रहे थे कि आप बैलों से क्यों नहीं हल लगा रहे हो, तो वो बच्चे हैं अभी और उनका ध्यान भी हमें ही रखना पड़ता है, है ना जी। तो वो खेत में अभी इतना नहीं है कि वो खेत में काम करने लायक हैं, अभी वो दो साल के कंप्लीट नहीं हुए हैं दोनों, तो इस साल तो वो खेती नहीं कर पाएंगे, हालांकि उनको ट्रेनिंग दी हुई है, अगले साल से वो काम कर पाएंगे अपना। और अब जो मेरी काऊ मिल्किंग है ना वो हो गई है, हो चुकी है, और और लोग चले गए हैं खेत में, और लोग पापा जी हैं, मम्मी हैं, चेतन है और साथ में वंशु। उसका क्या काम, वो तो जहाँ जहाँ हम जाएंगे ना वहीं वहीं पीछे पीछे दौड़ा चला आता है। और आप सभी से ना रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ वीडियो को आप लोग ना बिना स्किप किए हुए देखना, ताकि चैनल की थोड़ी एवरेज जो है ना वो बढ़ जाए फ्रेंड्स, क्योंकि आप लोग ही है जो इसे अपने प्यारे प्यारे हाथों से सजा भी सकते हो और डुबा भी सकते हो। मैं तो कुछ नहीं कर सकती, मेरा काम तो सिर्फ और सिर्फ ब्लॉग बनाना है, आप लोगों तक पहुंचाना है, बाकी का जो काम होता है ना वो आप लोग करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो पतिदेव जी ने और मैंने उस दिन अरबी लगाई थी ना, तो इसके बीच में हमने ऊपर से गोबर की खाद फेंकनी थी, तो वही खाद ना मैंने फेंकनी थी। ये पतिदेव जी बोल के गए थे भाई मैं तो अपना काम करके गया हूँ, अब जब तक मैं वापस आऊँगा दो तीन दिन बाद तब तक तुम कंप्लीट करके रखना इसको। पर मुझे भी इतना टाइम नहीं लगता है बच्चों के साथ, पशुओं के साथ थोड़ा बहुत जो टाइम लगता है ना वो मैं खेतों के लिए दे पाती हूँ, अदरवाइज़ सारा टाइम पशुओं के लिए घास और गोबर और घर के कामों में निकल जाता है। थोड़ा बहुत काम होता है कि घर में सफाई करो, ये करो, पर कभी-कभी ऐसे होता है कि बस मेन जो कमरा है वहाँ पे झाड़ू लगाया, दूसरे तीसरे दिन दूसरे तीसरे दिन फिर और कमरे की सफाई करो। <clears throat> और संडे का जो दिन होता है ना उसमें फिर ऐसे होता है कि तसल्ली से सारा जो भी है सफाई करो या कपड़े धो या खेतों में जाओ, फिर टेंशन ही रहती है। <laughs> मुझे तो ऐसे ही, मैं तो ऐसे ही करती हूँ, जब भी छुट्टी होती है ना तो उसी दिन मैं तसल्ली बख्श काम कर लेती हूँ, अदरवाइज़ मैं ना फटाफट से फटाफट से आधे काम छूट जाते हैं और आधे रह जाते हैं। और अब पानी बारिशें हो जाए ना तो पानी मिल जाए हमें, तो फिर मुझे अपने जो घर की है वो लिपाई भी स्टार्ट करनी है, क्योंकि अभी पता है फ्रेंड्स आप लोगों के साथ में मैंने शेयर किया था, आ, मेरे मामा जी की डेथ हुई थी, तो उनकी जो दस महीने कंप्लीट हो चुके हैं और खाली दो महीने बचे हैं तो उनकी बरसी आना अब नज़दीक है, दो महीने बचे हैं। तो इससे में ना सफ़ाई करना ज़रूरी है और घर की जो साफ़ सफ़ाई है ना, लिपाई वगैरह वो नहीं करते हैं। एक साल तक हमारे गांव में ऐसे ही होता है, परिवार में भी ऐसे ही होता है और हमारा जो रीति रिवाज है, पहाड़ी रीति रिवाज, उसमें भी ऐसे ही होता है। <clears throat> तो अब देखती हूँ कि आगे चेतन को भी आठ दस दिन की छुट्टियाँ होंगी और तब तक बारिशें भी स्टार्ट हो जाएगी, तो फिर ऐसा है कि मिट्टी जो है ना वो गीली हो जाएगी, ज़्यादा पानी नहीं डालना पड़ेगा। फिर जा कर के मैं अपना जो ये घर है इसकी लिपाई करूँगी। और आप मुझे एक सलाह देना, जहाँ पर हमने अरबी लगाई है ना, अगर हम यहाँ पर दो कमरे बनाएं, अभी तो बस ऐसे सोच रही हूँ कि यहाँ पर बनाना है मुझे घर के साथ में, तो कैसा लगेगा? अच्छा लगेगा ना। ये निचले वाला जो घर है ना, ये हमारा नहीं है, ये <coughs> हमारी फैमिली रहती है दूसरी थी, उनका घर है। और इसके यहाँ जहाँ पर मैं हूँ ना, यहाँ पे दो कमरे ना अच्छे पड़ेंगे, है ना। पीछे से डंगा लगाएंगे सड़क में और दो कमरे अच्छे बनेंगे। ये भगवान, अचानक से ये आज मेरे पापा ससुर जी क्या करने लग पड़े, <laughs> मैं तो हैरान हो गई थी। <laughs> तो ये पता है क्या कर रहे हैं, मैंने कहा था ना आप लोगों को कि हमने ट्रैक्टर से बिजाई करी है, तो यहाँ पर मुझे ना खीरे के बीज लगाने हैं, थोड़े से भिंडी के बीज लगाने हैं, और माता जी भी यहीं पर है। तो ये ना यहाँ पे छोटे छोटे पत्थर थे, इनको उठा रहे थे। और ट्रैक्टर ऐसा होता है कि उससे ना ज़मीन नरम नहीं होती है। तो ये दोनों ना दादा पोता जी <laughs> आज बैल बन गए हैं और इसको मिट्टी को नरम कर रहे हैं। इसके बाद में हमें यहाँ पर लगाना है बीज। मैंने बोला था मैं करती हूँ, मैं तो गोबर बिछा रही थी खेत में, तो पापा जी ने बोला कि मैं ना इसको पीछे से दबाता हूँ। चेतन को बोल रहे थे कि तू इसको खींच, पर ये पता क्या होता है, कभी-कभी ऐसे पल आते हैं ना फ्रेंड्स कि हम ना बच्चों के साथ कभी-कभी बच्चे बन जाते हैं। <laughs> तो ये मेरे ससुर जी, पापा ससुर जी, चेतन और पापा जी ना दोनों बच्चों जैसी हरकतें कर रहे थे। ये देखिए धीरे धीरे बोल रहे थे, तो कभी चेतन जोर से खींच रहा था, कभी धीरे धीरे खींच रहा था। <laughs> ऐसे में ना मुझे बड़ी हंसी आ रही थी इनकी कि आप लोग क्या कर रहे हो। और मम्मी यहाँ पे जो खास था ना उसको उठा रहे हैं। तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग बस यहीं तक है, एक नया ब्लॉग में तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरी ओर से जय माता दी। आप सभी लोग अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा और अपनी राय, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है फ्रेंड्स, बेसब्री से इंतज़ार रहता है, क्योंकि यही एक रास्ता है हम और आप दोनों को मिलने का आपस में। Bye bye.